नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बता रहे हैं बारे में कि यदि आप वो खाने के बाद पियेंगे तो आपके लिए ही ये वीडियो बनी हुई है। जी हाँ दोस्तों, आपको इसमें कुछ मिस्टीरियस लग रहा होगा, लेकिन ये मिस्टीरियस नहीं है। ये एक ऐसी चीज़ है जो अधिकतर लोग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर खाने के बाद लोग अक्सर चाय पीना पसंद करते हैं, कोई कॉफ़ी पीना पसंद करता है। जी हाँ दोस्तों, कई लोग सुबह का नाश्ता और खाने के बाद चाय पीना पसंद बेहद करते हैं, लेकिन राष्ट्रीय पोषण संस्थान ने खान पान की जो गाइडलाइन अभी जारी की है, उसमें इस आदत को छोड़ने की सलाह दी है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी चाय पीते हैं खाना खाने के बाद या कॉफ़ी पीते हैं तो सावधान हो जाइए। जी हाँ दोस्तों, तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है। एक घंटे के भीतर आपको कॉफ़ी या चाय लेने से आपको बचना है। जी हाँ दोस्तों, गाइडलाइन में कहा गया है कि सुबह के समय नाश्ते में एक घंटे भीतर चाय या कॉफ़ी पीने से बीमारियों का बुलावा बन सकता है। इससे शरीर में आयरन के अवशोषण की शक्ति क्षमता घटती है और पोषण के बावजूद व्यक्ति एनीमिया का शिकार हो गया है। जी हाँ दोस्तों, खाने के साथ चाय और कॉफ़ी को बिल्कुल अलविदा कह दें और मना कर दें। पोषण से जुड़ा मसौदा हर मार्गदर्शन समिति के संयोजक डॉक्टर डी रघुनाथ रावण ने कहा है कि नाश्ते के समय भोजन के एक घंटे तक चाय या कॉफ़ी को दूर रखना चाहिए। इससे नाश्ता या भोजन के गए आहार का संपूर्ण पोषण शरीर को मिल सकेगा और बीमारियों को बचा सकेगा। दोस्तों, गाइडलाइन में यह भी कहा गया है कि दिल से जुड़ी बीमारियों को पीड़ित लोगों को कॉफ़ी से बचना चाहिए या बहुत कम लेनी चाहिए। कॉफ़ी पीने के बाद शरीर में रक्तचाप बढ़ता है, जो हृदय की धड़कन को अनियमित बनाता है। तो चलिए दोस्तों, चाय पीने से हम आपको प्रॉब्लम्स के बारे में बताते हैं कि चाय पीने से सामान्य रूप से कौन कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है। चाय में कैफीन की मौजूदगी शरीर में कोलेस्ट्रॉल मतलब हार्मोन्स को बढ़ाती है, जिससे शरीर की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। चाय की पत्तियों को अम्लीय गुण होते हैं, जो भोजन को पौष्टिक के साथ साथ मिलकर उसे सख्त बना देते हैं। इसमें प्रोटीन को पचाने के लिए मुश्किल होती है और पाचन पर असर पड़ता है। चाय या कॉफी में टैनिक केमिकल होता है, जो आयरन को अवशोषण को बाधित करता है। इसमें मानसिक और शारीरिक थकान लगती है। जिस महिलाओं को आयरन कैल्शियम की कमी होती है, उन्हें खाने के बाद चाय बिल्कुल भी नहीं पीनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप खाने के साथ या नाश्ते के साथ चाय या कॉफ़ी पीते हैं तो आज से ही बंद कर दीजिए और अपने दिल को स्वस्थ रखिए, डायबिटीज़ को कंट्रोल कीजिए और आपके पाचन से जुड़ी समस्याओं को भी ठीक कीजिए, क्योंकि दोस्तों चाय जो होती है वो बहुत ही खतरनाक साबित हो सकती है खाना खाने के बाद। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती रहती है।